I am Dr. Sushil Kharbanda. I am a chief urologist at RG Stone Hospital Rajouri Garden. आज हम बात करने वाले हैं BPH यानी कि प्रोस्टेट एनलार्जमेंट यानी कि benign prostatic hyperplasia के बारे में। प्रोस्टेट क्या है? प्रोस्टेट एक ग्लैंड यानी कि ग्रंथि है जो कि हमारे पेशाब की थैली और पेशाब के रास्ते के बीच में होती है, जो समय के साथ विद एज इंक्रीज़ करती है और हमारे पेशाब के अंदर रुकावट पैदा करती है। इसका मेन फंक्शन हमारे सेमिनल फ्लूइड्स को बनाना होता है। विद एज इंक्रीज़ करती रहती है साइज़ के अंदर और हमारे पेशाब के अंदर रुकावट पैदा करती है। नॉर्मली प्रोस्टेट जो है 18 ग्राम का होता है, but after the age of 50 years वो इंक्रीज़ करना शुरू करता है। अगर आप पूछें नॉर्मल प्रोस्टेट तो नॉर्मल प्रोस्टेट 18 ग्राम का होता है, but after age of 50 years वो साइज़ के अंदर इंक्रीज़ करना शुरू करता है। अगर आप परसेंटेज वाइज पूछें तो मोर देन 50 इयर्स के जो मेल्स रहते हैं उनके अंदर प्रोस्टेट बढ़ने की जो चांसेस हैं वो मोर देन 50-60% रहती है। जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है, अगर आप 90 इयर्स के ऊपर आएंगे तो वो जो इनलार्ज प्रोस्टेट की जो आपको चांसेस हैं वो मोर देन 90% होते हैं। अब एनलार्ज प्रोस्टेट के सिम्टम्स क्या होते हैं? एनलार्ज प्रोस्टेट के सिम्टम्स होते हैं जैसे कि पेशाब आपको रुक रुक के आना, पेशाब बार बार जाना, पेशाब के अंदर हल्का फुल्का कभी कभी ब्लड आना, पेशाब के लिए आपको रात को काफ़ी बार उठना, पेशाब करने के बाद आपको ऐसा लगे कि अभी अंदर रह गया है पेशाब, या फिर जब भी पेशाब आए तो आप उसको रोक ना पाए, यानी कि जाने से पहले ही थोड़ा सा पेशाब निकल जाना। अब आते हैं हम इसके डायग्नोसिस के ऊपर। मोस्टली हम जब भी हम प्रोस्टेट का पेशेंट को डायग्नोस करते हैं तो इसमें चार चीज़ें हम कराते हैं। एक अल्ट्रासोनोग्राफी, एक आपका यूरिन का फ्लो का टेस्ट, एक सीरम पीएसए ये देखने के लिए कि कहीं उसमें कोई कैंसर के चांसेस तो नहीं है, और एक यूरिन का कल्चर उसको ये देखने के लिए कि इसमें कहीं आपको यूरिन में इन्फेक्शन तो नहीं है। तो अब आते हैं हम इसके ट्रीटमेंट के ऊपर। मोस्ट ऑफ the patient यानी कि 90% ऑफ the patient जो कि एनलार्ज प्रोस्टेट के हैं वो मेडिकल मैनेजमेंट से ही ठीक हो जाते हैं, यानी कि आपको सिर्फ मेडिसिन से ही लेनी पड़ती है और आपके सिम्टम्स काफ़ी इम्प्रूव हो जाते हैं, 90% ऑफ the chances. But एक मान के चलिए अगर आपको एनलार्ज प्रोस्टेट है और उसकी वजह से सिम्टम्स हैं तो वो आपको मेडिसिन लाइफ लॉन्ग लेनी रहती है, आप उसको बीच में बंद नहीं कर सकते हैं। जो सेकंड जो ट्रीटमेंट है वो है इसका सर्जिकल ट्रीटमेंट, यानी कि सिर्फ 10% लोग हैं जिनको एनलार्ज प्रोस्टेट के साथ हैं और उनको सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। और जो सर्जरी भी होती है तो वो लेज़र से दूरबीन द्वारा ही हो जाती है, इसमें भी कोई इंसीजन कट सूचर, टाँके, निशान इस तरीके का कुछ नहीं होता। पेशाब के रास्ते से दूरबीन डाल के लेज़र से उसको प्रोस्टेट को निकाल देते हैं, जो आज की डेट में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिसको हम होलेप बोलते हैं। आपका हॉस्पिटल स्टे भी लगभग दो एक दिन रहता है। जो होलेप टेक्नोलॉजी है उससे आपको एडवांटेज ये भी है कि इसमें ब्लड लॉस ऑलमोस्ट निल रहता है, आपकी रिकवरी वेरी फास्ट होती है, आपका जो प्रोस्टेट जो निकलता है वो मैक्सिमम प्रोस्टेट निकलता है। यानी कि अगर आप होलेप की सर्जरी की तरफ जाते हैं तो आप तीसरे चौथे दिन आप घर जा सकते हैं और अपना ऑफिस भी आप तकरीबन पाँच छः दिन बाद अपने ऑफिस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप इसकी कॉस्ट की बात करें, हमारे जैसे इंस्टीट्यूट में होलेप की जो कॉस्ट है from ninety thousand to one point five lakh तक जाती है, depending upon size of the prostate and the type of room you are gonna choose it. अगर आप मुझसे अभी पूछें कि प्रोस्टेटिक इनलार्जमेंट वाले पेशेंट के लिए क्या सलाह रहेगी आज के दिन, तो मैं आपसे यही कहूँगा कि अपने जितने भी सिम्टम्स हैं पेशाब के, हमारे कंट्री में यही प्रॉब्लम है कि हम आफ्टर अ सर्टेन एज अगर यूरिनरी में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो हम समझते हैं कि ये एज रिलेटेड है और ये नॉर्मल है। एक्चुअली ये नॉर्मल नहीं है। अगर आपको यूरिनरी में कोई डिस्टर्बेंसेज हैं, पेशाब बहुत कम कम आ रहा है, बार बार जाना पड़ रहा है, रुक रुक के आ रहा है, तो तुरंत से किसी यूरोलॉजिस्ट को दिखाइए और अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट कीजिए। बिकॉज़ एक बार अगर इनके सिम्टम्स काफ़ी बढ़ जाते हैं तो उसका फिर ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं हो पाता है, और चाहे आप सर्जरी की तरफ जाएं या फिर कुछ भी जाएं। और दूसरी चीज़ है कि अगर वो कैंसर की तरफ भी बढ़ रहा है तो भी हमको उसका अंदाज़ा नहीं होता है। और कैंसर प्रोस्टेट का रहता है कि अगर टाइमली अगर हमको उसको पकड़ लें तो उसका क्यूरेटिव इलाज है, अगर लेट होंगे तो उसका कोई इलाज नहीं है। Thank you.